हाल ही में खगोलविदों को एक अजीब नया रेडियो सिग्नल मिला, जो हर 22 मिनट में आ रहा था। खगोलशास्त्री अब तक इस प्रकार के संकेतों से अनजान नहीं थे। वे आमतौर पर पल्सर, न्यूट्रॉन सितारों से आते हैं, जो अपनी धुरी पर घूमते हुए ब्रह्मांड में तेज प्रकाश तरंगें भेजते हैं। लेकिन जैसे ही खगोलविदों ने इस अजीब नए रेडियो सिग्नल के पिछले रिकॉर्ड को गहराई से देखा, तो उनके होश उड़ गए। उन्हें एहसास हुआ कि यह सिग्नल कम से कम 32 वर्षों से लगातार पृथ्वी पर आ रहा था, जो कि हर 22 मिनट में घूमने वाले पल्सर की अपेक्षा कहीं अधिक स्थिर था। यदि यह एक न्यूट्रॉन तारा था, तो यह उनके द्वारा पहले देखे गए किसी भी तारे से काफी अलग था। तो यह सिग्नल कहाँ से आ रहा था? आखिर कौन सी दुनिया है जो हमें सिग्नल भेज रही है? हम फिर से हाजिर हैं आपकी नॉलेज बढ़ाने के लिए वर्ल्ड अवेयरनेस पर। हम इस सिग्नल के पीछे छिपे रहस्यों से जूझ रहे हैं, जो हमारे ब्रह्मांड में सबसे रहस्यात्मक वस्तुओं में से एक है। यह जिस स्थान से आ रहा है, उस जगह का नाम जीपीएम जे एक हजार आठ सौ उनतालीस है। यह हमारी पृथ्वी से लगभग अठारह हजार प्रकाश वर्ष दूर है। इसका सिग्नल पल्स के रूप में आता है, जो 30 सेकंड से 5 मिनट के बीच किसी भी समय तक रह सकता है। खगोलविद पिछले 35 वर्षों के डेटा में छिपे इस सिग्नल को पहचानने में सक्षम थे। उन्होंने गणना की कि स्रोत हर 21 मिनट और अट्ठावन सेकंड में एक चक्र पूरा कर रहा था। लेकिन उन्हें आश्चर्य तब हुआ जब उन्होंने गणना की कि यह घूर्णन अवधि पिछले 35 वर्षों से एक समान रही है। हालांकि यह उम्मीद की जाती है कि स्रोत धीमा हो जाएगा क्योंकि यह अंतरिक्ष में ऊर्जा विकीर्ण करता है, लेकिन यह पिछले 35 वर्षों से एक समान स्थिरता के साथ घूम रही है। यह आमतौर पर पल्सर के लिए अजीब नहीं है। ये ब्रह्मांड के समय के रखवाले हैं और ब्रह्मांड की घड़ियां हैं। ये घड़ियां लगातार एक साथ टिक टिक कर रही हैं। हम उनका उपयोग ब्रह्मांड के विशाल हिस्सों में समय मापने के लिए कर सकते हैं। हालांकि इतनी धीमी गति से घूमने वाले पल्सर के लिए स्थिरता का यह स्तर अजीब है। यह समझने के लिए हमें यह समझने की ज़रूरत है कि पल्सर कैसे काम करते हैं और समय के साथ वे किस कारण से धीमे हो जाते हैं। पल्सर न्यूट्रॉन तारे हैं। न्यूट्रॉन तारा हमारे सूर्य से लगभग 35% अधिक विशाल होता है और एक गोले में सिमटा होता है। लेकिन इसका पल्सर से प्राप्त संकेतों से क्या लेना देना है? प्रकाश तरंगें कहाँ से आती हैं? इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए हमें एक जटिल प्रक्रिया को समझने की आवश्यकता है जो सिग्नल को जन्म देती है। पल्सर महान प्रकाश स्तंभों की तरह हैं, जो घूमते हुए अपनी प्रकाश की किरणों को ब्रह्मांड के चारों ओर फैलाते हैं।
पृथ्वी ग्रह पर हमारे जैसे दूर स्थित एक पर्यवेक्षक के लिए जब पल्सर अपनी धुरी पर अपना घूर्णन पूरा करता है तो हम किरणों को बार बार हमारे पास से गुजरते हुए देखते हैं। एक रेडियो दूरबीन ही इसका पता लगा सकता है। उत्पन्न प्रकाश समान तरंग दैर्ध्य का होता है, जो हम 22 मिनट के सिग्नल में देखते हैं। पल्सर अपनी शक्तिशाली किरणों को ब्रह्मांड में चमकाकर ऊर्जा खो देते हैं। इस वजह से पल्सर धीमा हो जाता है। इस प्रकार पल्सर डेथ वैली में प्रवेश कर जाता है। एक बार फिर हमारे सिग्नल के अनूठे गुणों ने एक न्यूट्रॉन स्टार होने से बाहर कर दिया। सिग्नल की खोज करने वाले खगोलविदों ने स्रोत की पहचान के लिए कुछ विकल्प दिए हैं, जो कि हमने किसी सफ़ेद बौने पर देखा है। वह हमारे 22 मिनट के सिग्नल के स्रोत से 1000 गुना कम चमकदार है। तो यह एक सफ़ेद बौने की संभावना नहीं है। तो हमारे अन्य विकल्प क्या हैं? खगोलविदों ने तारों और एक्सोप्लैनेट के बीच परस्पर क्रिया से आने वाली कम आवृत्ति वाली रेडियो तरंगों के साथ साथ एक दूसरे के चारों ओर घूमने वाले दो भूरे बौनों की बाइनरी देखी है, लेकिन यह उत्सर्जन आमतौर पर कमजोर होता है, हमारे सिग्नल के स्रोत से लगभग 100 मिलियन गुना कमजोर। अंत में ऐसा लगता है कि हमारा कोई भी सिद्धांत 22 मिनट के सिग्नल की व्याख्या नहीं कर सकता है। हालांकि सिग्नल के स्रोत के बारे में अनसुलझा सवाल निराशाजनक लग सकता है, लेकिन यही वह रहस्य है जिसकी खगोल भौतिकीविद तलाश कर रहे हैं। जब वैज्ञानिकों को नया डेटा मिलता है जो हमारे लंबे समय से चले आ रहे सिद्धांतों को चुनौती देता है, तो वे हमारे चारों ओर ब्रह्मांड की हमारी समझ में क्रांति ला सकते हैं। यहाँ न्यूट्रॉन सितारों के बारे में हमारी पहले से ही कमजोर समझ को चुनौती दी जा रही है। खगोलविदों को विश्वास है कि जिस संकेत से उन्होंने इस संकेत की पहचान की है, उसका मतलब है कि इसी तरह के स्रोत गैलेक्टिक विमान में मौजूद हैं जो पहचाने जाने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। जीपीएमजे अठारह सौ उनतालीस दस की तरह अन्य सिग्नल पहले से ही हमारे द्वारा एकत्र किए गए डेटा में छिपे हो सकते हैं। इनमें से अधिक संकेतों की पहचान करने से न्यूट्रॉन स्टार डेथ वैली से परे उत्सर्जन को शक्ति देने की प्रक्रिया पर प्रकाश पड़ेगा। 22 मिनट के सिग्नल के पीछे जो कुछ भी है, हम निश्चित रूप से एक पूरी तरह से नई घटना के बारे में जानेंगे जिसे हमने पहले कभी नहीं देखा है। क्या यह रोमांचक नहीं है? आपके अनुसार 22 मिनट के सिग्नल का स्रोत क्या हो सकता है? मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।